दोस्तों नमस्कार, tv1india के टॉप टेन बुलेटिन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। पश्चिम बंगाल में जारी विधानसभा चुनाव में ममता बनर्जी और पीएम मोदी के बीच जुबानी जंग गर्मा गई है। पीएम मोदी के एक बयान पर टीएमसी ने पलटवार किया है। दरअसल एक हालिया रैली में पीएम ने कहा था कि जरूरत के वक्त दीदी दिखती नहीं, जब चुनाव आता है तो कहती हैं सरकार दुआरे दुआरे। यही उनका खेला है। वो दीदी, वो दीदी, अरे दीदी, बंगाल का बच्चा बच्चा ये खेला समझ गया है। पीएम मोदी के दीदी वो दीदी वाले इसी बयान पर टीएमसी सांसद महुआ मोइत्रा ने आज तगड़ा पलटवार किया। उन्होंने कहा कि इस बार बंगाल गो मोदी गो करेगा। किसान बिल के खिलाफ आंदोलन कर रहे किसान संगठनों ने 26 मार्च को भारत बंद का ऐलान किया है। किसान नेता राकेश टिकैत ने कहा कि जब तक सरकार नहीं मानती किसान अलग-अलग तरीकों से आंदोलन करते रहेंगे। बता दें कि किसान मोदी सरकार से किसान बिल रद्द करने की मांग कर रहे हैं। इसे लेकर अब किसान बिल के खिलाफ देश के अलग-अलग राज्यों में भी आंदोलन तेज हो गए हैं। भारतीय किसान यूनियन इसका नेतृत्व कर रहा है। देश में एक सौ बावन दिन बाद रिकॉर्ड तिरपन हजार से अधिक कोरोना संक्रमण के नए मामले सामने आए हैं। वहीं मौतों का आंकड़ा दो सौ इक्यावन तक पहुंच गया। भारत में अब तक कुल एक करोड़ सत्रह लाख सत्तासी हजार पांच सौ चौंतीस लोग संक्रमित हुए, जिनमें से एक करोड़ बारह लाख इकतीस हजार लोग स्वस्थ हो चुके हैं। फिलहाल देश में कुल तीन लाख पचानवे हजार एक सौ बावन सक्रिय मरीज हैं, जबकि एक लाख साठ हजार छह सौ बयानवे लोग जान गंवा चुके हैं। भारत में अब तक पांच करोड़ इकतीस लाख पैंतालीस हजार सात सौ नौ लोगों को कोरोना की वैक्सीन दी जा चुकी है। मुंबई और महाराष्ट्र में बढ़ रहे कोरोना का असर फिल्म उद्योग पर भी दिखने लगा है। यशराज फिल्म ने अपनी फिल्म बंटी और बबली टू की रिलीज डेट टाल दी है। पहले यह फिल्म जून दो हज़ार बीस में थिएटर में आने वाली थी, जिसके बाद मार्च में रिलीज की तैयारी थी, लेकिन अब उन्नीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक इसे टाल दिया गया है। निर्माता आदित्य चोपड़ा ने कहा कि जब तक कोरोना की ग्राउंड रिपोर्ट अच्छी नहीं हो जाती तब तक हम इंतजार करेंगे। बता दें कि बंटी बबली टू में सैफ अली खान, रानी मुखर्जी, सिद्धार्थ चतुर्वेदी और श्रावणी लीड रोल में है। एंटीलिया विस्फोटक मामला और मनसुख हिरेन हत्याकांड में गिरफ्तार मुंबई पुलिस के एपीआई सचिन वाजे ने एनआईए जांच के दौरान स्वीकार कर लिया है कि उसे सौ करोड़ की उगाही के निर्देश दिए गए थे। मुंबई के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमबीर सिंह ने संगीन आरोप महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख पर लगाए हैं। परमबीर ने कहा था कि वाजे को सौ करोड़ की उगाही के आदेश दिए गए थे। फिलहाल वाजे के बयान से परमबीर सिंह के आरोपों की पुष्टि हो रही है, जो उद्धव सरकार के लिए मुश्किलें बढ़ा सकती है। सौ करोड़ उगाही कराने के आरोपों में घिरे महाराष्ट्र के गृह मंत्री अनिल देशमुख ने अब सीएम उद्धव ठाकरे को चिट्ठी लिखकर खुद के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जांच करने की अपील की। देशमुख ने पहले लेटर के साथ मराठी भाषा में, फिर हिंदी भाषा में ट्वीट किया और लिखा कि मैंने माननीय मुख्यमंत्री महोदय से परमवीर सिंह द्वारा मुझ पर लगाए गए आरोपों की जांच कराकर दूध का दूध पानी का पानी करने की मांग की थी। अगर वे जांच के आदेश देते हैं तो मैं उसका स्वागत करूंगा।
थाने शहर को कलवा और दूसरे इलाकों से जोड़ने वाला तीसरा खाड़ी पुल जल्द तैयार होने वाला है। जिले के पालक मंत्री एकनाथ शिंदे ने नए पुल का गर्डर लॉन्चिंग कार्यों का शुभारंभ करते हुए अधिकारियों को निर्माण कार्यों में तेजी लाने का निर्देश दिया। पालक मंत्री ने विश्वास जताया कि कलवा खाड़ी पर नए पुल के विकास से जहां थाने कलवा के बीच होने वाली ट्रैफिक जाम से निजात मिलेगी, वहीं आवागमन में भी समय बचेगा। अगर सब कुछ ठीक रहा तो नवी मुंबई में गोवा और मुंबई की तर्ज पर पर्यटन बस चलने लगेगी। शिवसेना सांसद राजन विचारे ने मनपा आयुक्त अभिजीत बांगर को चिट्ठी लिखकर नवी मुंबई में पर्यटन बस चलाने की मांग की है। दलील है कि इससे पर्यटकों को नवी मुंबई के मनमोहक उद्यान, पार्क, रेलवे स्टेशन और गौली देव जैसे ऐतिहासिक पर्यटन स्थलों को देखने का मौका मिलेगा। दरअसल नवी मुंबई देश के टॉप टेन रहने वाले शहरों की लिस्ट में दूसरे नंबर पर है। वहीं इंफ्रास्ट्रक्चर और सुविधाओं के लिहाज से स्वच्छता रैंकिंग में देश में तीसरे नंबर पर और महाराष्ट्र में पहले क्रमांक पर है। मुंबई और नवी मुंबई उपनगरों में कोरोना एक बार फिर बेलगाम होने लगा है। संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार ने मुंबई, नवी मुंबई, थाने तथा पनवेल जैसे तमाम शहरों में होली कार्यक्रमों पर रोक लगा दी है। नवी मुंबई में मनपा आयुक्त अभिजीत बांगर ने नई गाइडलाइन जारी की है, जिसके मुताबिक 29 मार्च को धूलिवंदन या रंग पंचमी के दिन किसी भी तरह के होली कार्यक्रम की अनुमति नहीं है। होटल, रेस्टोरेंट, क्लब और रिसोर्ट के साथ ही प्राइवेट परिसर या सोसाइटियों में भी होली नहीं मनाई जा सकेगी। नियमों का पालन कराने के लिए डिप्टी कमिश्नर अमरीश पटनीगिरी के नेतृत्व में कई टीमें गठित की गई हैं, जो शहर में घूमेंगी और निर्देशों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करेंगी।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए TV1India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।